Hello and welcome to Satyam classes. आप सबका स्वागत है आज COMPUTER की पहली क्लास में। तो भाई COMPUTER की क्लास को स्टार्ट करने के पहले कुछ बेसिक फंडामेंटल चीजें हैं जो आपको बहुत ही अच्छे से इस सब्जेक्ट में स्ट्रांग बनाएगी, उसको फॉलो करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। द वेरी फर्स्ट थिंग, देखिए जो चीज मैं बता रहा हूं उसको नोट करते जाइएगा। ओके, जब भी आप क्लास लोगे या जो भी नोट्स आप बना रहे हो, आप चाहे जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, इवन KVS, DSSSB, SUPERTET, जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आप COMPUTER की जब भी क्लास अटेंड करना, ठीक है, तो आप दो चीजें जरूर करना। एक तो जब क्वेश्चंस के अंदर, क्वेश्चंस के अंदर कोई भी शॉर्ट की की बात की जाएगी तो एक सेशन जरूर, एक पेज पर जरूर आप एक चीज बना लीजिए कि शॉर्ट की एक जगह पर लिख लीजिए, या जो कॉपी में आप नोट्स बना रहे हो उस नोट्स के पिछले चार पांच पेज छोड़ दीजिए जहां आपको शॉर्ट की लिखना है, और ठीक जहां से आपने चार पांच पेज पीछे छोड़ा है उसी नोट्स में उसी चार पांच पेज के और पहले आकर के आप एक और सेक्शन छोड़ेंगे जिसे आप फुल फॉर्म में लिखेंगे, ठीक है। तो ये दो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपके एग्जाम में दो क्वेश्चन तो यहां से बनी जाने, ये दो क्वेश्चन आपके फिक्स हो जाने हैं और ये आप याद नहीं कर सकते हो। जैसे जैसे सेशन में हम आगे बढ़ेंगे, जैसे जैसे ये चीजें आएंगी हम उनको बताते जाएंगे, आप वहां नोट करते जाएंगे। ओके, सो ये मेरा मेन मोटो था आपको ये थोड़ा सी चीजें बताने की, जिससे आप अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से कर सकते हो। और अब, अब हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन आंसर्स। एंड जो भी लोग KVS PRT, DSSSB या SUPERTET की तैयारी करते हैं वो हमें फॉलो कर सकते हैं। हम हर सब्जेक्ट की तैयारी नॉट इवन इन कोर्स हम यूट्यूब पर भी करा रहे हैं। Okay, so the very first question of the computer is 1 MB is equals to, आपको बताना है एक एमबी की वैल्यू कितनी होती है। देखिए अगर मैं बात करूं एमबी के बारे में, आप लोग तब तक आंसर कीजिए, तो ये है मेमोरी। ओके, अब सवाल आता है कि सर मेमोरी है तो मेमोरी कितने टाइप की होती है? मेमोरी दो टाइप की होती है। ओके, कौन कौन सी होती है? तो सर एक को इंटरनल कहते हैं और एक को एक्सटर्नल कहते हैं। इन्हीं के और नाम होते हैं। इंटरनल को ही हम मेन मेमोरी कहते हैं, इंटरनल को ही हम प्राइमरी मेमोरी कहते हैं। ओके, याद रखते जाइएगा ये चीज, ठीक है। एंड एक्सटर्नल को हम सेकेंडरी मेमोरी कहते हैं। क्या कहते हैं? सेकेंडरी मेमोरी कहते हैं।
Is it clear? समझ में आया? ओके, तो अब सवाल आता है कि ये जो चीजें लिखी गई हैं ये क्या हैं? ये इंटरनल डेटा की स्टोरेज है। ये जो मेमोरी लिखी गई है एमबी, ये इंटरनल डेटा का स्टोरेज है। अब सवाल आता है सर एमबी का भी फुल फॉर्म तो होता ही होगा। देखो फुल फॉर्म मिल गया आपको, अब नोट करिए फटाक से। एमबी को हम मेगाबाइट बोलते हैं। क्या बोलते हैं भाई? मेगाबाइट बोलते हैं, नोट करिएगा। ओके, अब इसमें इसका आंसर क्या होगा कि एक एमबी में कितने जीबी, जीबी को हम क्या बोलते हैं, तो इसे हम गीगाबाइट बोलते हैं। देखिए बहुत छोटी छोटी चीजें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। ओके, बाइट आप देख ही रहे हैं, केबी को हम किलोबाइट बोलते हैं, केबी को हम किलोबाइट बोलते हैं। ये सारी चीजें बताने के बाद मैं आपको आंसर बता दूंगा। और यहां पर फिर से एक केबी लिखा गया है, तो आपका आंसर आ रहा होगा, जल्दी जल्दी बताएंगे, एक एमबी किसके इक्वल होती है? एक एमबी किसके इक्वल होती है? वेरी गुड, 1024 केबी के इक्वल होती है। देखो आपको ये जो 1024 दिख रहा है ना my dear friends, ये बहुत जगह दिखेगा, इसी के तो पहाड़े चलते हैं मेमोरी के अंदर। अब आप कहोगे सर इसके पहाड़े कैसे चलते हैं? देखो जो छोटी छोटी चीजें वो मैं आपको बताता हूं। जो फोर बिट होता है, फोर बिट होता है, ये इक्वल होता है वन निबल के। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, छोटी छोटी चीजें कोई आपको बताता नहीं है। ये है वन निबल के इक्वल। जो एट बिट होता है, जो एट बिट होता है ये इक्वल होता है वन बाइट के, वन बाइट के। ओके, अब आपका पहाड़ा चलेगा 1024 का। तो एक चीज याद रख लीजिए माइंड में कि कहीं भी हमें 1000 का कोई पहाड़ा नहीं मिलता है। बच्चे क्या करते हैं कि 1000 का टेबल कनेक्ट करा लेंगे और ये आंसर करके आ जाएंगे, तो ये गलत हो जाएगा। ओके, सो अब 1024 बाइट्स जो होता है, 1024 बाइट्स जो होता है ये इक्वल होता है एक केबी, वन केबी। अब यहीं से कनेक्ट कराते जाओ, देखो ये बाइट यहां पर आया, अब ये केबी यहां पर आएगा, तो ये इक्वल हो जाएगा वन एमबी। ठीक है भाई, मतलब कि 1024 हर जगह लिखते जाओ और जो आपको नया मिल रहा है उसको नेक्स्ट स्टेप में लिखते जाओ। तो 1024 केबी इक्वल होगा वन एमबी के। इसी तरह से अगर हम एमबी की बात करें तो यहां पर एमबी जो है ये 1000 यहां फिर से लिख दो, 1024 एमबी, ये हो जाएगा वन जीबी। फिर से हम जीबी यहां लिख सकते हैं, ओके, फिर से हम यहां पर जीबी लिख सकते हैं, तो कितना हो जाएगा 1024 जीबी इक्वल हो जाएगा किसके, वन टेराबाइट यानी कि वन टीबी के। और टेराबाइट से आपका नेक्स्ट जो मिलता है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो भी एग्जाम में पूछा जाता है, स्टार बना के लिखिएगा। टेराबाइट 1024 टेराबाइट जो होता है ये इक्वल होता है वन पेटाबाइट के, वन पेटाबाइट के। पीबी की वह मतलब होता है पेटाबाइट। क्लियर? तो ये थी थोड़ी सी बेसिक नॉलेज जो आपको पता होनी चाहिए। तो ये जो जितनी भी चीजें मैंने बताई ये किसके अंदर आएगी, तो ये मेन मेमोरी यानी कि इंटरनल मेमोरी के रूप में इसे जाना जाता है। ओके, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। हाँ, ये एक्सटर्नल मेमोरी में भी यूज होता है, बहुत से बच्चे ऐसे कंफ्यूज हो रहे होंगे, लेकिन जब कोई भी डिवाइस बनाई जाती है सबसे पहले हम उसे इसी बिट के आधार पर बनाते हैं। इस वजह से मैं इसे बता रहा हूं कि ये इंटरनल मेमोरी में सबसे पहले यूज होता है, एक्सटर्नल हम उसके पास रखे होते हैं। जैसे हमारे लैपटॉप में एचडीडी होता है, आपने सुना होगा एचडीडी होता है, एसएसडी होता है, ये सब चीजें किसके अंदर आती हैं? ये सेकेंडरी मेमोरी के अंदर आती हैं, ठीक है। और आपने सुना होगा रैम होता है, रोम होता है, ये हमारी इंटरनल होती है ना। तो सबसे पहले कोई भी डिवाइस जब बनाई जाती है तो उसमें इंटरनल मेमोरी के रूप में ही ये डेटा यूज किया जाता है, 4 बिट, 8 बिट। आपने कंप्यूटर की भी बात सुनी होगी कि 32 बिट का है, आपने सुना होगा 32 बिट विंडोज है, 64 बिट विंडोज है, ठीक है। तो आपने नहीं सुना है तो ये सब सुन लीजिए, क्योंकि आगे इनसे क्वेश्चंस आने वाले हैं, वहां पे मैं ज्यादा डिफाइन करूंगा। Let us move to next question. Second question is on your screen. Bit stands for. तो भाई अभी बहुत ज्यादा बिट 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 कर रहे थे, तो अब बताओ भाई बिट का फॉर्म, फुल फॉर्म क्या होता है। देखिए दूसरा क्वेश्चन आपका फुल फॉर्म से आ गया। तो bit stand for just very simple binary digit. What will be the answer? Binary digit. Okay, so इसका नाम ही होता है बाइनरी डिजिट। अब सवाल होता है कि सर बाइनरी डिजिट होता क्या है, ध्यान से सुनिएगा। बाइनरी डिजिट कंप्यूटर की भाषा में आप जैसे हम अपनी जो नंबर पढ़ते हैं मैथ में, वो 1 1 11, 1 2 12, 1 3 13, आपने देखा होगा जितनी नंबर होती हैं ये 10 के आधार पर चलती हैं। इसे डेसिमल प्रणाली बोलते हैं, डेसिमल सिस्टम बोलते हैं, जो चीजें हम पढ़ते हैं, ठीक है। कैसे 10 के आधार पर, 10, 1 tens and 1 ones, then मिलकर के ये 11 होता है। इसी तरह से 1 टेंस एंड 2 वंस, तो ये मिलकर के 12 होता है। तो my dear friend ये देखो ना, ये 10 के बेस पे, इसी तरह से 20 जो होता है उसमें 2 10 होते हैं, 30 जो होता है उसमें 3 10 होते हैं, होते हैं कि नहीं होते? तो इसे डेसिमल बोलते हैं, ठीक है। केमिस्ट्री में इसी 10 को हम डेका बोलते हैं, डेका बोलते हैं। तो ये जो वर्ड डेसिमल आया है वो यहां से निकल कर आया है, डेका से निकल कर आया है, ठीक है। इसी तरह से कंप्यूटर के अंदर जितना भी कैलकुलेशन होता है, जो भी डेटा फीड होता है वो बिट में फिट होता है। और ये जो बिट होता है, याद रखिएगा, ये जो कंप्यूटर कैलकुलेट करता है ये बाइनरी यानी कि 2 की डिजिट के आधार पर करता है। इसके पहाड़े 2 के आधार पर चलते हैं। बाइनरी का मतलब ही होता है 2। क्लियर हो गया? ये मैं समझाने चाह रहा था आपको। Next question is on your screen. Internet Explorer is a type of. तो भाई बहुत से लोगों ने इसको देखा होगा, सुना होगा, समझा होगा। देख लेते हैं इंटरनेट एक्सप्लोरर, एक बार फिर से देख लो भाई क्या होता है इंटरनेट एक्सप्लोरर। तो यहां पर आपको दिख रहा होगा ये इंटरनेट एक्सप्लोरर, यहां पर देखिए लिखा हुआ है इंटरनेट एक्सप्लोरर। ये क्या है? ये एक अब आपको याद आ रहा होगा कि सर इसमें तो हमने क्या लगाया था, इसमें तो हम लोग इंटरनेट चलाते हैं, तो ये क्या है? ये एक तरह का ब्राउजर है। क्या है भाई? ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, ये एक तरह का क्या है? ब्राउजर है, जैसे क्रोम होता है, जैसे इंटरनेट एक्सप्लोरर होता है, ठीक है। आपने सुना होगा क्रोम का नाम, इंटरनेट एक्सप्लोरर, इसके पहले मोजिला चलता था, बहुत ज्यादा फेमस था, मोजिला भी चलता था, ठीक है। तो ये सब क्या है? ब्राउजर हैं, इनको याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, next question, the internet is a, internet जो है वो किस तरह का नेटवर्क है? ऑर्गेनाइजेशन नेटवर्क है, प्राइवेट नेटवर्क है, पब्लिक नेटवर्क है या आईएसपी नेटवर्क है? तो just very simple, it is a public network. Internet by public network है, किसी का हक तो होता नहीं है, तो ये प्राइवेट नेटवर्क नहीं रहा। कोई ऑर्गेनाइजेशन के लिए ही अकेले तो यूज होता नहीं है, तो ये भी नहीं रहा। Next question is on your screen, CRT stands for, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, और मैं इसको आपको फिगर के थ्रू दिखाऊंगा। लिख लीजिए, फुल फॉर्म आ गया ना, मैंने बताया था कि जब भी कंप्यूटर की क्लास आपकी चलेगी उसके अंदर फुल फॉर्म जरूर आएगा, ठीक है। अब देखो फुल फॉर्म क्या होता है, कैथोड रे ट्यूब होता है। कैसे होता है पहले देखो ध्यान से। इस तरह के मॉनिटर आपने बहुत पहले देखे होंगे, अगर आप कनेक्ट करा पाओ तो इसे सीआरटी मॉनिटर के नाम से जानते हैं। आज हम एलसीडी यूज करते हैं, एलसीडी यूज करते हैं, ठीक है। तो मैंने, मेरा होमवर्क है, आप होमवर्क इसको नोट करिएगा कि एलसीडी का क्या फुल फॉर्म होता है, वो जल्दी से कमेंट करके बताएंगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। देन सीआरटी जो होता है, आप देखिए बहुत बड़ा सा ऐसे पिक्चर बना होता है, निकल के आता है, तब फिर यहां पर दिखाई देता है, ठीक है, प्ले होता है इस तरह से। अब इसकी डिजाइनिंग देखो तो अंदर कुछ इसी तरह से, ऐसे पहले पुराने जमाने में टीवियां भी हमारे घर पे होती थी तो कैथोड रे से चलती थी। किससे चलती थी? कैथोड रे से चलती थी। अब देखो कैथोड और एनोड के बारे में जानने की कोई जरूरत नहीं है, काफी लंबा हम चले जाएंगे। कैथोड एंड एनोड जो होते हैं वो इलेक्ट्रोड होते हैं, कैथोड और एनोड जो होते हैं वो इलेक्ट्रोड से रिलेट करते हैं। इलेक्ट्रोड क्या होता है, वो पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्जेस के ऊपर डिपेंड करता है। कैथोड पॉजिटिव चार्ज पर चलता है, एनोड नेगेटिव चार्ज पर चलता है। अब ये साइंस की चीजें हैं, ये कभी मुलाकात होगी तो बताएंगे। देखिए यहां पर लिखा भी गया है कि एनोड के ये दो पार्टिकल होते हैं, cathode and electrode, cathode and anode, ठीक है भाई। देखो यहां पर एनोड भी दिख रहा है निगेटिव और कैथोड पॉजिटिव होता है। तो कैथोड रे ट्यूब एक्सपेरिमेंट ये तो किया गया था, किसके लिए किया गया था? जब आप कभी इलेक्ट्रिसिटी का चैप्टर पढ़ेंगे तो आपको उसमें समझ में आएगा, ठीक है। तो बहुत सिंपल सा है, कैथोड रे मॉनिटर इस तरह से होता है, आपने देखा भी होगा। So the right answer will be option number C, cathode ray tube. Okay, cathode ray tube. देखो यहां ट्यूब की स्पेलिंग गलत है, इस वजह से ये आंसर गलत हो गया, अदरवाइज कैथोड और रे सब सही था। नेक्स्ट, The hexadecimal number system, देखो वहां पर मैंने आपको बताया कि binary digit, binary digit number system ये दो के आधार पर चलता है। किसके आधार पर चलता है भाई? ये दो के आधार पर चलता है। डेसिमल नंबर सिस्टम ये दस के आधार पर चलता है, मैंने आपको बताया। डेसिमल नंबर सिस्टम ये किसके आधार पर चलता है? दस के आधार पर। हेक्साडेसिमल लिखा है, हेक्साडेसिमल कहा गया, इसको रिप्रेजेंट कैसे किया जाएगा? देखो हेक्सा का मतलब क्या होता है? ये मतलब होता है सिक्स, ठीक है, और डेसिमल का मतलब टेन होता है। अब इनका रिप्रेजेंटेशन जो होता है बहुत यूनिक है, इस वजह से ये क्वेश्चन पूछा गया। इनका रिप्रेजेंटेशन या सिंबल जो होता है ये zero to nine and A F से रिप्रेजेंट करते हैं, zero to nine and A F से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है भाई, क्योंकि हम दस से रिप्रेजेंट नहीं कर सकते। अगर आप थोड़ा सा कनेक्ट कराना चाहो तो आपको एफ मिलेगा सिक्स नंबर, सिक्स नंबर पे, और जीरो से नौ के बीच में ये दस आ जाता है, ठीक है। तो यहां से ये चीज आप कनेक्ट करा सकते हो, ए एफ जीरो टू नाइन ये इंपॉर्टेंट है, हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम कई बार ये एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। आगे बढ़ते हैं। Data is merged at transport layer before actual delivering at the receiver site. This process is known as, जैसे क्या होता है कि मान लो कि कोई चीज आपने, जैसे अमेज़न से आप कोई ऑर्डर करते हो, समझो ध्यान से, पहले इस क्वेश्चन का मतलब समझो। अमेज़न से आपने कुछ ऑर्डर किया तो अमेज़न वाले क्या करेंगे, अमेज़न वाले आपका ऑर्डर लेंगे। जैसे मान लो आपने एक, आपने एक बॉल ऑर्डर की, ठीक है, तो इस बॉल को लेंगे, उसके बाद इसकी पैकेजिंग करेंगे my dear friends, ठीक है, इसकी पैकेजिंग करेंगे अच्छे से, उसके बाद इसको लगाएंगे ट्रांसपोर्ट पर, ठीक है, एंड ये ट्रांसपोर्ट पर कई स्टेप्स से गुजरता है, मतलब कि कई जगहों से आएगा, फिर उसके बाद डिलीवरी बॉय इसको लेगा, आफ्टर that ये आपको रिसीव होता है, ठीक है। तो यही चीज समझ लो कि ये एक डेटा है, कंप्यूटर से रिलेटेड एक डेटा है, और डेटा जब तक रास्ते में रहता है तो इसी प्रोसेस को क्या कहा जाता है, आपसे यही पूछा गया। Data is merged at transport layer before actual delivering, actual delivery के पहले at the receiver side this process is known as, उस प्रोसेस को हम क्या नाम देते हैं? तो अभी मैंने वर्ड यूज किया कि हम पैकेजिंग करते हैं। क्या करते हैं भाई? पैकेजिंग करते हैं। तो बहुत सिंपल सा आंसर आप कर सकते हो कि पैकिंग उसे हम बोलते हैं, रीअसेंबलिंग नहीं बोलेंगे, सेगमेंटेशन नहीं बोलेंगे, ब्लॉकिंग तो बिल्कुल नहीं बोलेंगे, ब्लॉकिंग का मतलब ही हो जाता है रोक देना, ठीक है। मैं इंग्लिश में इसीलिए करा रहा हूं क्योंकि आप इंग्लिश में ही समझने की कोशिश करो तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, पैकिंग। नेक्स्ट देखिए यहां पर एक फिगर से आपको शो भी किया गया है, अगर आप देख सकते हो तो देखो ये पैकेट्स होते हैं, जब हम डेटा को रास्ते में रखते हैं ये पैकेट्स होते हैं। आप देखिए इनके नाम में लिखा गया पैकेट। यहां डेटा जो होता है ट्रांसपोर्ट लेयर से चला है, फ्रॉम से चला है, एंड डेटा ट्रांसपोर्ट लेयर को पहुंचा है, यानी कि रिसीवर के पास पहुंचा है। और इस पूरी प्रोसेस में क्या होता है, इसे हम पैकेट्स का नाम देते हैं, यानी कि पैकिंग होती है। आंसर क्या होगा इसका, पैकिंग।
Let us move to next question. Which one of the following is not included in digital payment system? This is very simple question. जल्दी से आपको बताना है कौन सा ऐसा है जो डिजिटल पेमेंट सिस्टम में इंक्लूड नहीं होता है। My dear friend, जितना भी आप नेटवर्किंग करते हो, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हो, जितना नेटवर्किंग करते हो, ठीक है, ये सारी की सारी चीजें क्या होती हैं, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन, नेट बैंकिंग, ठीक है, मोबाइल वैलेट जैसे पेटीएम हो गया, ये सब वैलेट होते हैं, तो ये सब डिजिटल में आते हैं। तो सर नेट बैंकिंग भी कैंसिल हो जाएगा क्योंकि ये डिजिटल में आएगा, हमसे पूछा गया not included, okay, and mobile wallet भी कैंसिल। चेक पेमेंट जो होता है ये हमारा ऑफलाइन यानी कि डिजिटल से रिलेट नहीं करता है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। Next question is on your screen. FTP uses services of, this is star question, बहुत बार पूछा जाता है और बहुत से बच्चे इसको छोड़ के आते हैं क्योंकि थोड़ा सा ध्यान नहीं देते। देखो बेटा, पहले मैं एफटीपी को आपको फिगर से समझाना चाहता हूं। एफटीपी, आप ये तार देख रहे होगे, तो जो बड़े-बड़े कंप्यूटर होते हैं या जहां ज्यादा काम होता है उनके सीपीयू में ऐसे तार लगे होते हैं। अब इन तारों का काम क्या होता है, तो फाइल ट्रांसफर करने का काम होता है। तो यहां से एक चीज तो समझ में आई सर, फाइल ट्रांसफर, दो वर्ड का मतलब समझ में आया। पी का मतलब होता है प्रोटोकॉल। तो भाई फाइल ट्रांसफर करने के भी कुछ प्रोटोकॉल होते हैं। अब ये प्रोटोकॉल किसके थ्रू फॉलो किए जाएंगे, तो पूछा गया है किसका सर्विस यूज करता है ये जो फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है, तो टीसीपी की, टीसीपी के सर्विसेज को यूज करता है। किसको यूज करता है भाई, टीसीपी के सर्विसेज को यूज करता है। गॉट it, clear हुआ सबको, ठीक है। अब आपका काम है कि टीसीपी का फुल फॉर्म, यूडीपी का फुल फॉर्म, एसएमटीपी का फुल फॉर्म एंड डीडीएनएस का फुल फॉर्म अपनी कॉपी में सर्च करके लिखना, क्योंकि जब आप सर्च करके लिखोगे, वर्क करोगे, होमवर्क करोगे तो आपको ज्यादा याद होगा। एक दिन देखना कि यही होमवर्क आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट होगा जब आप एग्जाम में बैठो, ठीक है। Next and the last question of the day, compiler is used to convert the following to object code which can be executed. ऐसा कंपाइलर जो क्या करता हो, यूज किया जाता हो ऑब्जेक्ट कोड को एग्जीक्यूट करने में, जिसके थ्रू हम ऑब्जेक्ट कोड को क्या कर सकते हो, एग्जीक्यूट कर सकते हो। ऐसे कंपाइलर को हम क्या कहते हैं? ऑप्शंस हैं आपके पास high level language, low level language, assembly language and natural language. तो हमारा आंसर होगा हाई लेवल लैंग्वेज, ठीक है भाई। ऐसे कंपाइलर जो कोड को कन्वर्ट करते हैं, ऑब्जेक्ट कोड को कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। उन्हें हम हाई लेवल लैंग्वेज के थ्रू करते हैं, हाई लेवल लैंग्वेज के थ्रू सीखते हैं। जब मैं लैंग्वेज के बारे में आपको कभी डिटेल में इसके ऊपर सेशन लाऊंगा, ठीक है। अब आप मुझे टॉपिक्स जरूर बता सकते हो कि सर इसके ऊपर एक सेशन दे दीजिए, इसके ऊपर एक सेशन दे दीजिए, छोटा छोटा सा, तो मैं उसके ऊपर एक छोटे छोटे वीडियोस में दो दो मिनट के, तीन तीन मिनट पे आपके वीकली कोशिश करूंगा कि मैं उसको दिखाते रहूंगा, बताते रहूंगा प्रैक्टिकली, ठीक है। So thank you and all the best. मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अच्छे से पढ़ते रहिए एंड मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी को करते रहिए। Thank you.